नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing में आपका स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद। सो गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे FUTURE RETAIL के बारे में और जैसा हमने आपको कहा था गाइस वैसा ही शेयर में हुआ। फिर से आप देख सकते हैं लोअर सर्किट लग चुका है। हमने आपको पहले ही आगाह कर दिया था गाइस कि यहाँ पे जो है प्रमोटर्स और ऑपरेटर्स मिलके जानबूझ के सर्किट लगा रहे हैं अपर, ताकि आप लोग जो है इस शेयर में बाइंग फिर से करें और उनको वॉल्यूम मिल जाए शेयर्स को डंप करने के लिए। तो गाइज़ अब हमारी वीडियोस एंड तक देखेगा, हम सारा क्लियर कर देंगे कि अमेजॉन से रिलेटेड LATEST NEWS क्या है, रिलायंस डील की LATEST NEWS क्या है। तो वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। तो गाइस सबसे पहले कंपनी के फंडामेंटल डिस्कस कर ले तो कंपनी का स्टॉक एक तो ओवरबॉट जोन में और एएसएम की रेड फ्लैग लिस्ट में। कंपनी की annual growth rate, profit generation, revenue growth rate सारे के सारे नेगेटिव में। कंपनी की डेप्ट टू इक्विटी आरओई भी नेगेटिव में है। और यहाँ पे आप देखते हैं गाइस कितना जो है डंपिंग हुई है शेयर की और शेयर कितने लॉन्ग एक कंसोलिडेशन फेज में जो है जा चुका है। और यहाँ पे आप देखते हैं कंपनी का जो स्टॉक है एक बहुत ही बुरे बियर टेरिटरी में जा चुका है गाइस। कंपनी का बीटा नेगेटिव में गाइस, कंपनी के आरएसआई इंडिकेटर इसमें जो है एक नेगेटिव ट्रेंड हमें शो कर रहे हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं बिल्कुल भी जो है बाइंग सेलिंग वॉल्यूम है ही नहीं। यहाँ पे बस जो है थोड़े दिन जो है अपर सर्किट लगाया जा रहा है ताकि आप लोग जो है इसमें ऑर्डर लगाएं और जो है रिटेल इन्वेस्टर्स को इस शेयर में ट्रैप कर सके। तो गाइज़ यहाँ पे आप ये भी देख सकते हैं कि कंपनी का स्टॉक जो अपने 200 डे डेमा और 50 डे डेमा की जो मूविंग एवरेज है उसके नीचे ट्रेड कर रहा है, जिससे हमें साफ पता लग रहा है कि इसकी कंपनी के स्टॉक में कितनी ज़्यादा जो है डीरेलिंग की गई है और कितनी ज़्यादा जो है हैमरिंग की गई है स्टॉक की। और स्टॉक में जो है बिल्कुल भी मोमेंटम नहीं है, बिल्कुल भी वॉल्यूम जो है स्टॉक में नहीं बन रहे। तो आप लोगों को मैं यही राय दूंगा, आप लोग जो है इस शेयर में निवेश मत कीजिए गाइज। ये स्टॉक जो है निवेश करने के लिए नहीं बचा है गाइज। कंपनी के जो है हालत बहुत ख़राब है, कंपनी अपने एम्प्लॉयज़ तक को जो है पैसा नहीं दे पा रही। रिलायंस के साथ जो इनकी डील होनी थी वो भी कैंसिल हो चुकी है। ऊपर से अमेजोन ने इनके ऊपर केस अलग से कर रखा है कि फ्यूचर ग्रुप के जो प्रमोटर्स हैं उन्होंने जो है फाइनेंशियल में झोल झाल करके अमेजोन वालों को प्रेजेंट किया। यहाँ पे आप देखते हैं प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग्स कितनी कम की है, कंपनी के लाइबिलिटीज़ कितनी बढ़ती जा रही है, एसेट्स कम होती जा रही है, कंपनी की बहुत ज़्यादा स्टॉक्स जो है प्लेज्ड है बैंक के वहाँ। तो गाइस कंपनी पर डेप्ट भी बहुत ज़्यादा है और कंपनी के जो प्रमोटर्स हैं वो अपना माल को जो है ऑफलोड कर रहे हैं। तो गाइस अभी भी मैं आपको कहूँगा आप लोग ज़्यादा जो है इस शेयर में पोजीशंस बनाने की मत सोचिए। ये शेयर आपको आने वाले टाइम में कोई भी रिटर्न बना के नहीं देगा। ये शेयर आपको ऐसा ही इंच में जो है ट्रेड होता दिखेगा। तीन रुपये में आपको इसमें अपर सर्किट देखने को मिलेगा, फिर से गिरावट देखने को मिलेगी। तो मैं आपको अभी भी यही राय दूंगा, आप लोग जो है इस शेयर पे निवेश मत कीजिए। हमने आपको पहले ही वार्न किया था कि यहाँ पे प्रमोटर्स और ऑपरेटर्स गेम खेल रहे हैं और आप लोग जो है ट्रैप हो जाएंगे। तो गाइज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।